हेलो फ्रेंड्स, आज हम Indian Constitution के आर्टिकल्स को कैसे एक इजीएस्ट वे में याद कर सकते हैं, आज हम वो देखेंगे। हमारे Indian Constitution के आर्टिकल्स कितने हैं? 448, जिनको कि 25 पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, 25 ग्रुप्स में। उन 25 पार्ट्स में से 12 ग्रुप ऐसे हैं जिनसे कि हमारे को-, सारे competitive exam में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज हम वो 12 आर्टिकल्स को कैसे एक स्टेटमेंट के जरिए से याद कर सकते हैं, आज हम वो देखेंगे। तो मैं एक स्टेटमेंट लिखती हूँ यहाँ पे, देखिए, you can fly directly from United States using para military special rockets. तो यहाँ पे हमने एक स्टेटमेंट लिख लिया है। तो आप ये भी नोटिस कर सकते हैं, मैंने सा-, इस स्टेटमेंट में जो लिखा है सारे वर्ड के पहले जो लेटर लिखा हुआ है इनको कैपिटलाइज में लिखा हुआ है। तो क्यों कैपिटलाइज में लिखा है? उनको हाईलाइट करने के लिए। हाईलाइट क्यों करेंगे? क्योंकि यही 12 आर्टिकल्स है इनमें जो हमें याद करना है। तो इनको हम एक सर्कल के जरिए से इनको हाईलाइटेड कर लेते हैं। फिर जो 12 जो आर्टिकल्स हैं उनको हम लिखेंगे। तो देखिए पहले में लिखते हैं, पहला आर्टिकल जो है इनका जो कैपिटल में लिखा है वही सब लेटर लिखेंगे, ठीक है। पहले यू लिख लिया है, सेकंड जो आर्टिकल है उसके यू के बाद क्या आएगा? सी, सी। फिर थर्ड जो आर्टिकल आएगा सी के बाद क्या हाईलाइट किया हुआ है हमने? एफ। फिर आएगा आई बी, आई बी के एफ के बाद क्या हाईलाइटेड किया हुआ है? डी। तो सीरियली हम ऐसे लिख जाएंगे, पहले लिखेंगे, पहले लेटर को लिखेंगे, फिर उसके अंडर में कौन से कौन से आर्टिकल्स आएंगे वो हम याद करेंगे, ठीक है। आई बी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, आई बी के बाद भी नहीं लिखना है, आई बी ए लिखना है, ठीक है, आई बी ए लिखना है। तो हमारा डी तक गया था, डी के बाद क्या आएगा? फिर एफ लिखना है, एफ। फिर यहाँ पे आई बी ए के बाद आप भी लिख सकते हो, एफ के भी में आएगा यू, उसके बाद आएगा वी आई जो कि है एस। उसके बाद ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, वी सेवन नहीं आएगा, जैसे कि वी डबल आई नहीं आएगा, वी ट्रिपल आई डायरेक्ट आएगा, ठीक है। एट आएगा वी ट्रिपल आई, एस तक गया था, फिर से आएगा यू, फिर आएगा वी ट्रिपल आई के बाद क्या आता है? आई एक्स, तो आप लिख देंगे S I X. I X में क्या आएगा? पी लिखा हुआ है, पी देख सकते हैं आप, पी, पी लिखेंगे। फिर यहाँ पे भी ध्यान रखिएगा, आई एक्स के बाद एक्स नहीं लिखिएगा, आई एक्स ए लिखिएगा, ठीक है। जैसे आई बी के बाद आई बी ए लिखे, आई एक्स के बाद आई एक्स ए लिखना। पी के बाद क्या है? एम, देखिए देख सकते हैं आप, एम लिखा हुआ है यहाँ पे एम। फिर आई एक्स ए के बाद क्या? एक्स।
फिर आई एक्स ए के बाद क्या लिखेंगे? एक्स लिखेंगे। एक्स में क्या आएगा फिर? एम के बाद? एम के बाद आएगा एस यहाँ पे लिखेंगे फिर एस एक्स के बाद क्या आएगा फिर? एक्स आई जो कि एस के बाद क्या लिखा हुआ है? आर को हाईलाइट किया हुआ है, फिर आर लिखेंगे। तो यही बारह आर्टिकल्स है जिनको हमने हाईलाइटेड किया हुआ था स्टेटमेंट में, और यही बारह आर्टिकल्स को ही हम याद करेंगे। तो यू में से आप लिख लेंगे, यू में से होगा यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज, ठीक है, union and its territories U में से, ठीक है। सी में से आएगा फिर सिटीजनशिप, सी में से आएगा सिटीजनशिप, एफ से आएगा fundamental, fundamental rights, fundamental rights, D में से आएगा डीपीएसपी, ठीक है, डी में से आएगा डीपीएसपी, एफ में से फिर आएगा fundamental, fundamental duties, fundamental duties, ठीक है जी। फिर यू में से आएगा यूनियन, एस में से स्टेट, फिर से आएगा यू में से यूनियन टेरिटरीज, ठीक है, यूनियन टेरिटरीज, पी में से आएगा पंचायत, एम में से म्युनिसिपैलिटी, एस में से शेड्यूल कास्ट, ठीक है, शेड्यूल कास्ट, आर से होगा relation between centre and states, ठीक है, रिलेशन बिटवीन सेंटर। तो ये हो गया हमारा बारह आर्टिकल्स, और इन्हीं में से ज्यादातर सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में से क्वेश्चन आते हैं और जिनको हमें याद कर पाना बहुत मुश्किल हो पड़ता है। तो एक यही ट्रिक के माध्यम से हम सारे ये बारह आर्टिकल्स को कैसे हम याद कर सकते हैं वो हमारे लिए इजी होगा। तो ये आर्टिकल्स को याद कर पाना भी इतना मुश्किल नहीं है, ये आपको दो तीन बार ध्यान से पढ़ना होगा, फिर आपको इजी, इजी में याद हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे सीरियली तो लिख लेंगे लेकिन आई भी के बाद आई भी ए लिखेंगे, भी नहीं लिखेंगे, आई भी ए लिखना है। फिर वैसे ही सेम तरीके से आई एक्स के बाद आई एक्स ए लिखना है, आई एक्स के बाद एक्स नहीं लिखेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, वरना जो है बाकी सीरियली में लिख लेंगे। फिर जो स्टेटमेंट के जरिए से सीरियली जिनको हम हाईलाइटेड किया हुआ है पहला लेटर, वो सबका सभी वर्ड का पहला लेटर, सभी वर्ड का पहला लेटर लिख लेंगे। फिर वर्ड लिख लेने से हमको ये सारा भी याद हो जाएगा। तो यही तक था हमारा आर्टिकल्स। अगर आपको हेल्पफुल होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you friends.